बिस्मिल्लायर्मान इरहीम, on the demand of Jacky Ralee, यह characteristics root find करना हमें, is matrix का, find the characteristics root of the matrix, a00, यह column में element ड़मने दिये, hb0, gfn0, इस matrix का में, characteristics root find करना है, characteristics root को आईगन values भी कहते हैं, तो आईगन value find करने हैं, तो जिस matrix का, इस matrix का अगर हम नाम a डालने, a जायती दिया, तो किसी भी matrix, जो square matrix होना चाहिए, यहाँ पर यह square matrix है, three order के, three by three के हैं, तो इस matrix का जो characteristics equation होता है, उससे characteristic roots मिलते हैं, या आईगन values मिलते हैं, तो पहले नहीं लखना होगा, characteristics root, sorry, characteristic equation, the characteristic, characteristic equation, equation of square matrix, square matrix संभाने यह है, जो given matrix है, a मैनस का, लेमडा आई, का determinant वराबर जीरो, इस equation से ही, characteristics value मिलते हैं, या आईगन values मिलते हैं, इसको find करने के लिए, हमें, जो matrix a दे रखिये, उसको determinant की फार में convert करना होगा, और जो leading diagonal है, उसमें जहाँ पर भी कोई भी element है, उसमें से lambda को minus करना होगा, वाक्की of diagonal element, same रहेंगे, कोई changes नहीं आएंगे, तो a में से lambda माइनस हो जाएगा, और इदर b में से lambda माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर देखना है, यह element c होगा, तो c में से हो जाएगा, माइनस c माइनस का lambda, वाकि of diagonal element no change, h है, g है, f है यहाँ पर, 0, 0, 0, तो एक determinant हा गई, और determinant को हम लोग solve करेंगे, expand कर देंगे, यहाँ पर, जिसमें सबसे ज़्यादा 0 है, दो 0 है, तो हम इस c1 के term में expand कर देंगे, यहाँ पर c1 के term में expand करेंगे, तो इस element से जाने वाले row column को चुपा देंगे, तो जो बचेगा, उसको हम एक determinant में लिखेंगे, तो a minus lambda और इस से जाने वाले row और column को चुपाने पर जो बच रहा है, उसको एक determinant में लिखेंगे, वरावर 0, बच रहा है, भी मैनस lambda, f और 0, c minus का lambda, अब यह second order की determinant है, जिससे solve करने के लिए, इसका इंट्विस में और इसका इंट्विस में, यानि क्रॉस में करते हैं, इंटू, तो b minus lambda into c minus lambda और इदर 0 के इंटू, जब वो होगा, f में तो वो 0 बन जाएगा, यानि सिर्फ हमें मिल दा है, a minus lambda, b minus lambda, और c minus lambda वड़ावर 0, य ये तीनों factor का multiplication 0 है, यानि इन में से कोई ना कोई 0 होगा, या ये सभी 0 होगे, तो if a minus lambda 0 के बरावर होगा, तो इससे lambda की value को find करेंगे, lambda को दर ले जाएंगे, lambda की value a के बरावर आगे, इसी तरीके से if b minus lambda is equal to 0 है, तो lambda की value यहां से भी आगे, if तीरसा factor c minus lambda 0 के बरावर है, तो यहां से lambda की value सी आगे, इस तरीके से हमें तीन value a lambda की मिल ले है, यह lambda की value होंगे, इने को कहते हैं, characteristics roots कहते हैं, या eigen values कहते हैं, thank you very much indeed for listening.